आज के वीडियो के अंदर आप लोगों को बताया जाएगा कि क्यों किया जाता है ब्रहस्पती व्रत तो दोस्तों ब्रहस्पती व्रत की पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए इस वीडियो को आप लोग पूरा जरूर देखें चलिए शुरू करते हैं ब्रहस्पती व्रत का था. सालों पहले एक गाउं में ऐसा गरीब धार्मिक ब्राहमन रहता था, जिसकी इस संतान नहीं थी. वो रोज नहा धोकर मन से देवताओं की पूजा करते हुए संतान की मान करता, लेकिन ब्राहमन की पत्नी खूबालसी थी. वो न सनान करती थी और नहीं पूजा पाथ. पत्नी की इस आदत से ब्राहमन दुखी रहता था. ब्राहमन के धार्मिक गुनों से उसके घर में जल्धी संतान के रूप में एक पुत्री ने जन लिया. उसकी पुत्री भी ब्राहमन की ही तरह धार्मिक थी. जैसे जैसे वो पतिवार का उक्वास भी करने लगी। इससे ब्राहमन के घर की गरीबी भी दूर होती गई। हर दिन पूजा पाठ करने के बाद वह पढ़ने के लिए स्कूल भी जाती थी। स्कूल जाते समय वह अपनी हाथों की मुठियों में जो भरकर स्कूल के रास्ते में गिराती जब वह स्कूल से वापस घर के लिए आती तो गिराए गए जो के दाने सोने में बदल जाते थे जन्हें उठा कर वह घर लेकर चलिया आती थी। एक दिन ब्राहमन की बेटी सोने के जो सूप से साफ कर रही थी। तब ही वहाँ आकर उसकी माने कहा बेटी सोने के जो को सूप मानगा। ब्राहमन की बेटी हर बार पूरे विधी विधान से ब्रहस्पती देव की पूजा अर्चना करती थी। इससे प्रसन होकर भगवान उसकी सारी इच्छाएं भी पूरी कर देते थे। इसी तरह उन्होंने सोने के सूप वाली प्रार्थना को भी स्वीकार कर लिया। अगले दिन हर रोच की तरह ब्राहमन की बेटी पूजा पाठ करके स्कूल गई और रास्ते में जो के दाने बोते हुए गई। वापस आते समय जब वह जो के दाने बिन रही थी तो उसे सोने का सूप भी मिल गया। सोने का सूप लेकर वह घर आई जिससे उसने सो राजकुमार गुजर रहा था। राजकुमार ब्राहमन की बेटी को देखते ही उस पर मोहित हो गया। जब वह अपने महल पहुचा तो ब्राहमन की बेटी के मुव में उसने खान पीना त्याग दिया। जब राजा को ये पता चला तो उन्होंने राजकुमार से इसका कार पूछा. राजकुमार ने अपने दिल का सारा हाल राजा को बताया. अगले ही दिन राजा अपने मंत्री के साथ ब्राहमन के घर गया और ब्राहमन के सामने उसकी बेटी का विवाह अपने राजकुमार से करवाने का प्रस्ताव रखा. राजा का प्रस्ताव सुनकर ब्राहमन काफी खुश हो गया. उसने तुरंती विवाह करने के लिए हां कर दी. कुछ ही दिनों में राजकुमार और ब्राहमन की बेटी की शादी हो गई. इधर, ब्राहमन की बेटी शादी होने के बाद अपने ससुराल चली गई. उधर, ब्राहमन फिर से गरीब होने लगा उसके बुरे दिन दुबारा वापस आ गए एक दिन ब्राहमन अपनी बेटी से मिलने के लिए उसके ससुराल गया पिता की हालत देखकर उसने बहुत सारा धन देकर ब्राहमन को विदा किया बेटी का दिया हुआ धन कुछी दिनों में खत्म हो गया और ब्राहमन गरीबी की वजह से परेशान हो गया ब्राहमन फिर से अपनी बेटी से मिलने के लिए महल गया और उसने बेटी को सारी समस्याइं बताई अपने गरीग ब्राहमन पिता की बात सुनकर उसकी बेटी ने कहा, पिता जी, कल आप मां को लेकर मेरे पास आएं. मैं उन्हें ब्रहस्पती देव के उपवास और पूजन की विधी बताऊंगी. इसे करने से सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी. ब्राहमन ने ऐसा ही किया. अ लेकिन ब्राहमन की पत्नी ने उसकी एक भी बात नहीं सुनी. वो अभी भी पहले की ही तरह रहती थी. मां की ऐसी हरकतों से तंगाकार एक दिन उसकी पुत्री ने मां को एक कोट्री में बंद कर दिया. उसे जबरन सुबह स्नान करवाया और भगवान विष्नु की पूजा इससे उसकी मां की बुद्धी में सुधार हो गया. अगले ही दिन से ब्राहमन की पत्नी सुबह उत्ती, स्नान करती और भगवान विष्नु की पूजा करती. साथ ही बेटी के बताया अनुसार हर ब्रहस्पतिवार के दिन वह उप्वास भी करने लगी. इससे प्रसन होकर ब पृत्यू के बाद ब्राहमन और उसकी पत्नी को स्वर्क का द्वार भी मिला. तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताया गया है कि क्यों किया जाता है ब्रहस्पतिवरत आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा मैं कमेंट करके जरूर बताएं ऐस